रक्षबंधन के त्योहार को लेकर इस साल बड़ा कन्फ्यूजन है। इस बार दो दिन की राखी है, 30 अगस्त की भी और 31 अगस्त की भी। अगर आप 30 अगस्त यानि की आज राखी का त्योहार मना रहे हैं तो किस समय अपने भाई को राखी बांधने का कौन सा समय उचित है। जोतिशाचारे की अनुसार इस साल रक्षबंधन का त्योहार भद्रा के साई में मनाया जाएगा। 30 अगस्त को पूरे दिन भद्रा रहेगी जिसके चलते त्योहार दो तीथियों में बढ़ गया है। रक्षबंधन 30 अगस्त की रात और 31 अगस्त की सुबह मनाया जाएगा। शास्त्रों के अनुसार भद्राकाल में भाई को राखी बाधना वर्जित माना गया है। एक प्रचलित कथा के मताबिक सुर्पन खा ने भद्राकाल में ही रावन को राखी बांधी थी और लंकेश का पूरा सामराज उजड़ गया था। लेकिन क्या आप जानते हैं कि भद्राकाल में एक पहर ऐसी भी होती है जुसमें भाई को राखी बांधी जा सकती है। जोतिशा चार राचकमार शास्त्री ने भद्राकाल में भाई को राखी बांधने का समय और नियम बताये हैं। चच आरंब हो जाएगा और इसका समापन छे बचकर 31 मिनट पर होगा। विशेश स्थिती में रक्षबंधन मनाने वाले भद्राकाल में भाई को राखी बांध सकते हैं। इस अवधी से चूकने वालों को रात 9 बचकर 2 मिनट के बाद जब भद्रा समाप्त होगी तभी राखी बांधने का मौका मिलेगा। तीस अगस्त को सुबह 10 बचकर 69 मिनट से शावन पूर्डिमा आरंभ हो जाएगी। इसके साथ ही भद्राकाल आरंभ हो जाएगा जो की रात 9 बचकर 2 मिनट तक रहेगा। यानि तीस अगस्त को रक्षबंधन के दिन खरीद 10 घंटे का भद्राकाल रहने वाला है। आपको बता दें कि चंद्रमा जब मेश, विशब, मिथुन या विश्चिक राशी में रहता है तब भद्राकावास स्वर्ग लोग में होता है। इस बार भद्राकुम्भ राशी में लग रही है इसलिए इसका प्रभाव प्रित्वी पर जाद रहेगा। रक्षा बंधन का तोहार हर साल स्ट्रावर्ण शुक्ल पुर्णिमा को मनाया जाता है। इस दिन बहने अपने भाई की रक्षा के लिए उनके कलाई पर रक्षा सूत्र बांधती हैं और उनके लिए मंगल कामनाई करती हैं। खेरी विजियो आपको कैसा लगा इस वीडियो पर आपकी क्या राए हैं। हमें कमेंट बॉक्स पर लिक कर जरूँ।